नमस्ते दोस्तों, राधे राधे। त्योहारों का सीज़न चल रहा है और अब आने वाले हैं नवरात्रि। नवरात्रि में हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है तांबे और पीतल के बर्तनों की और जितनी ज़्यादा इनकी ज़रूरत होती है उतना ही ज़रूरी इनको क्लीन करना होता है। तो जैसे कि ये सिंहासन वगैरह है, इनको जब क्लीन करते हैं तो हाथ में लग जाती है। तो आज मैं ऐसी टिप शेयर करने वाली हूँ जिससे ये बर्तन बिना हाथ लगाए, बिना घिसे, बिना रगड़े ईजीली आप इनको क्लीन कर लेंगे। कैसे इसको क्लीन करना है वीडियो में बने रहें। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। और वीडियो अगर ज़रा सी भी यूज़फुल लगती है, आपके काम आती है तो एक लाइक ज़रूर से कीजिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हमें गैस को ऑन करना है, गैस के ऊपर एक बड़ा बर्तन रखना है। जितने ज़्यादा बर्तन है उसके अकॉर्डिंग आपको बर्तन लेना है। तो यहाँ पर हमने बर्तन में पानी डाल दिया है, अब इसको हल्का गर्म होने देना है। जब ये हल्का सा गर्म हो जाए उसके बाद जो भी आपके बर्तन है पीतल और तांबे के, उनको इसके अंदर डाल देना है। देखिए यहाँ पर जो सिंहासन है वो डाल दूंगी, उसके बाद ये जो पूजा का लोटा रहता है वो डाल दूंगी। जितने भी आपके बर्तन हैं वो सारे बर्तन इसके अंदर डाल देने हैं। तो यहाँ देखिए ये कर जो हमारी भगोनी है थोड़ी सी छोटी पड़ रही है, अगर आपके पास बड़े बर्तन हैं और तो उसमें आप यूज़ कर सकते हैं, बहुत जल्दी से क्लीन हो जाएंगे। तो जितने भी बर्तन थे, दीपक थी, प्लेट्स थी, सारी चीज़ें हमने इसके अंदर डाल दी हैं। तो यहाँ देखिए आप देख रहे हैं कितनी ज़्यादा गंदी हैं, जैसे कि पूजा की घंटी हो गई या फिर ये सारी चीज़ें वैसे तो डेली साफ़ होते हैं बट धीरे धीरे ये गंदे हो ही जाते हैं। तो यहाँ देखिए थोड़ा सा पानी और डाल दिया है जिससे कि जितने सभी बर्तन हैं अच्छे से इसमें डिप हो जाए, मतलब इतना पानी डालना है कि सारे बर्तन इसके अंदर डूब जाएं। तो यहाँ पर हमने पानी डाल दिया है। अब चलिए इसको कैसे क्लीन करना है वो देख लेते हैं, तब तक इनको अच्छे से गर्म होने देते हैं। तो यहाँ पर हमने एक कटोरी ले ली है, बड़ी सी बाउल ले लें कोई भी। उसके बाद इसमें डाल देनी है सोया सॉस। सोया सॉस नहीं है तो आप विनेगर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़ी सी सोया सॉस डाल दी है, लगभग एक डेढ़ चम्मच। ये डालने के बाद अब इसमें हम डाल देंगे कुछ नींबू के छिलके पड़े हुए थे जो हमने नींबू यूज़ कर लिया था वो डाल दिए। अगर आपके पास फ्रेश नींबू है तो वो ले लें। और ये एक नींबू बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहा था, मीन्स नीचे बास्केट में डला रह गया था, दिखाई नहीं रहा था, तो ये ख़राब हो रहा था, तो ये भी हमने इसके अंदर डाल दिया है। तो यहाँ पर आप आमचूर पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, साइट्रिक एसिड भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद इसमें डालना है नमक। नमक यहाँ पर हमने लगभग एक चम्मच लिया है, क्लिप शूट नहीं हो पाई है, और थोड़ा सा हमें इसमें खाने वाला सोडा डालना है। ये सारी चीज़ें डालने के बाद अब इसको अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। तो यहाँ देखिए हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। जैसे हम इसको मिक्स करेंगे तो बहुत सारे इसमें झाग बनने लगेंगे। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी इमली, क्योंकि यहाँ पर नींबू कम है। अगर आप नींबू अच्छे खासे डाल रहे हैं तो इमली का पेस्ट यहाँ पर स्किप कर दें। मेरे पास ये इमली का पेस्ट पड़ा था जिसको कि हम खाने में यूज़ नहीं कर रहे क्योंकि ये इसका टेस्ट अच्छा नहीं है ज़्यादा, तो मैंने इसके अंदर डाल दिया क्योंकि बर्तन ही क्लीन करनी है। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा हमने नींबू का पेस्ट भी इसके अंदर डाल दिया। आप साबुत इमली भी डाल सकते हैं, अगर वो सारी चीज़ें नहीं है, नींबू भी नहीं है, तो यहाँ पर आप आमचूर पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं।
बस इसको मिलाने के बाद अब यहाँ पर आपको क्या करना है, जो पानी आपने गैस पर गर्म करने के लिए रखा है, जिसमें कि आपने सारे बर्तनों को डिप करके रखा है, उसके अंदर ये सारा पेस्ट हमें डाल देना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने सारा पेस्ट इसके अंदर डाल दिया। अब इसको अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। तो यहाँ देखिए बर्तन में जितना चिपका हुआ था वो भी पानी से धोकर इसी के अंदर डाल देंगे। अब इसको ढककर रख देना है थोड़ी देर के लिए। अब जैसे ही पानी अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद इसमें थोड़ा सा पेस्ट डाल देना है। पेस्ट से भी बहुत अच्छी क्लीनिंग होती है, तो थोड़ा सा पेस्ट इसमें ज़रूर से डालें। उसके बाद इसको मिक्स कर लेना है अच्छे से और उसके बाद इसको ढक के रख देना है जब तक इसमें एक अच्छा सा उबाल ना आ जाए। तो यहाँ देखिए इसमें अच्छा सा उबाल आ गया है, अच्छे से मैंने इसको मिक्स कर दिया है। अब इसको यहाँ पर हमने गैस को ऑफ कर दिया है। अब ये भगोनी को हमें उठाकर साइड में रख लेना है। तो यहाँ देखिए अब ये बहुत ज़्यादा गर्म है तो इसको हल्का सा हमें ठंडा होने देना है, तभी हम इसके अंदर से बर्तनों को निकालेंगे, नहीं तो हाथ जल सकता है, ज़्यादा गर्म आप इस तरीके से ना निकालें। तो यहाँ देखिए अब ये हल्का सा ठंडा हो गया है, तो अभी एक चिमटे की हेल्प से हम इन सारे बर्तनों को निकाल लेंगे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गर्म है और पीतल तांबे के बर्तन तो बहुत जल्दी से गर्म हो जाते हैं और बहुत देर तक गर्म रहते हैं। तो सबसे पहले इस तरीके से चिमटे की हेल्प से हम सारे ही बर्तनों को निकाल लेंगे। तो यहाँ देखिए इस तरीके से आप देख रहे हैं बर्तन कितने अच्छे से क्लीन हो गए, एकदम से चमकने लगे हैं। तो इस तरीके से आप अपने घर के जितने भी बर्तन हैं उनको क्लीन कर सकते हैं और कैसे ये लंबे टाइम तक क्लीन रहेंगे वो भी मैं आगे आपके साथ शेयर करूँगी कि आपको क्या-क्या इसमें करना है। तो यह देखिए सिंहासन हमने निकाल लिया, कितने अच्छे से साफ़ हो गया है। वैसे इसको रगड़ेंगे तो हाथ में चुभ जाता है और इसको क्लीन करना मुश्किल होता है क्योंकि इसमें डिज़ाइंस रहती हैं, तो इसको साफ़ इजीली नहीं किया जा सकता। बट इस तरीके से आप कोई भी बर्तन हो उनको अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं सारे ही बर्तनों को निकाल लूँगी। पूजा की जो घंटी है, दीपक है, कटोरियाँ हैं, प्लेट्स हैं, वो सारी चीज़ें हमने इसमें से निकाल ली हैं। तो यहाँ देखिए लोटा भी एकदम से साफ़ हो गया है। तांबे के बर्तन बहुत जल्दी साफ़ हो जाते हैं, बट जो पीतल के कटिंग वाले बर्तन होते हैं, सिंहासन होते हैं, इनको क्लीन करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। बस ये सारी चीज़ें हमने निकाल दी है। तो इसको निकालना चिमचे से थोड़ा सा मुश्किल हो रहा था, तो यहाँ मैंने एक झावा ले लिया, उससे हमने निकाल लिया है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, इनको साफ़ कर लेना है। मीन्स एक बार साबुन से अच्छे से क्लीन कर लें, जिससे कि जो खटास है नींबू की और इमली के पेस्ट की और जो भी हमने इसमें चीज़ें डाली हैं उसका जो असर है वो ख़त्म हो जाए यहाँ पर। इसलिए इनको अच्छे से क्लीन करना है, पानी से और साबुन से अच्छे से इसको एक बार धो लें। तो यहाँ पर सभी बर्तनों को मैं अच्छे से धो लूँगी, रगड़ना बिल्कुल भी नहीं क्योंकि अच्छे से साफ़ हो चुके हैं। बस हल्का सा इसमें साबुन का यूज़ करना है जिससे कि जो भी खटास है वो ख़त्म हो जाए। बस यहाँ पर अब पानी से आपको वॉश कर लेना है। तो यहाँ देखिए बर्तन एकदम से साफ़ हो गए हैं।
अब इसको जब भी आप रखें और यूज़ करने से पहले इनको अच्छे से ड्राई कर लें, किसी सूखे कपड़े से पोंछ लेना है। तो यहाँ पर मैंने फिर से एक बार धो दिया है, जो भी सर्फ का पानी था, मैं साबुन का पानी था वो निकाल दिया है। अब इसको हम अच्छे से पोंछ लेंगे किसी सूखे कपड़े से। सूखे कपड़े से अगर आप पोंछ कर रखेंगे तो ये बर्तन कभी भी काले नहीं पड़ेंगे। तो बस आपको जब यूज़ करने हैं यूज़ कर लें, उसके बाद किसी सूखे कपड़े से इनको पोंछ कर रखेंगे तो लंबे टाइम तक ये एकदम से साफ़ रहेंगे। और अगर ज़्यादा आपके यहाँ गंदे हो जाते हैं पानी वगैरह से तो जब भी यूज़ कर लें उसके बाद हल्का सा इसमें ऑयल लगा दें। ऑयल लगाने के बाद फिर इसको धोकर रख दें तो ये काले नहीं पड़ेंगे। होप करती हूँ ये वीडियो आपके ज़रूर से काम में आएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, अपनों का ध्यान रखें। Thanks for watching, bye bye, take care and Radhe Radhe.